So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे SJVN की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। SJVN की अगर बात कर लें तो बिल्कुल स्टॉक में पिछले कुछ टाइम से हमें बैक टू बैक एक तगड़ी तेजी देखने को मिल रही थी और एग्जैक्टली स्टॉक ने अभी भी आज, आज भी हमें अच्छे रिटर्न दिए हैं। शेयर में अगर आप देखोगे तो कल ही हमने बताया था कि ये स्टॉक रिकॉर्ड तोड़ सकता है। इस स्टॉक में अगर देखें बड़े मोमेंटम नज़र आ सकते हैं। एग्जैक्टली आज वो चीज़ हमने देखी भी। पंद्रह रुपये चालीस पैसे के राउंड अगर आप देखते हो तो स्टॉक में तगड़े रिटर्न हमें देखने को मिल रहे हैं। 12.07% के बिहाफ पर शेयर यहाँ पर आगे बढ़ रहा है। वहीं अगर आप देखो स्टॉक ने 142.95 रुपीज़ के अराउंड तक की यहाँ पर क्लोजिंग दी है। पिछले फाइव डेज़ की अगर बात कर ले तो पिछले पाँच दिनों में आप देख सकते हो स्टॉक बीस रुपये पचास पैसे के अराउंड तक की ग्रोथ यहाँ पर बताता हुआ नजर आया है। लास्ट वन मंथ में आप देखोगे पचास रुपये शेयर बढ़ गया है। इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि किस तरीके की ग्रोथ स्टॉक में हमें देखने को मिल रही है। और यहाँ पर अगर देखें एक बड़ी न्यूज़ सामने आ रही है। यहाँ पर मैंने बजट का जिक्र कल भी किया था, कल भी मैंने बताया था कि यहाँ पर बजट का इम्पैक्ट बाकी है, बजट का इम्पैक्ट इसके ऊपर आना बाकी है और यहाँ पर उसी का इम्पैक्ट देखने को मिला है। लगभग यहाँ पर अगर देखें जो पावर सेक्टर है, पावर सेक्टर में लगभग 93,200 करोड़ का यहाँ पर अलोकेशन किया गया है पीएसयू पर। पावर, पावर सेक्टर में जो लास्ट ईयर 79,616 करोड़ था, वही आज के अभी की अगर बात कर ले इस ईयर की तो 93,200 करोड़ का अलोकेशन है। तो इस चीज़ का इम्पैक्ट यहाँ पर स्टॉक के ऊपर पड़ा है। यहाँ पर अगर देखें SJVN की ही मैं बात नहीं कर रहा, दूसरे भी शेयर्स जो है आज काफ़ी स्पीड से बढ़े हैं, काफ़ी तगड़े रिटर्न इन स्टॉक्स में हमें देखने को मिले हैं और यही से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि स्टॉक में आने वाले टाइम में और भी बड़ी ग्रोथ हमें देखने को मिल सकती है। यहाँ पर अगर बात कर ले तो बिल्कुल यहाँ पे इसने नया हाई क्रिएट किया, नया रिकॉर्ड यहाँ पर बनाया। ये स्टॉक ने आज हाई क्रिएट किया 146.35 रुपीज़ का और 52 वीक का हाई भी इसका 146.35 रुपीज़ का है। बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें 52 वीक का लो 30.40 का रुपीज़ का है। यहाँ पर आप देखोगे तीस रुपये चालीस पैसे का लो है स्टॉक में, तीस रुपये चालीस पैसे से सीधा एक सौ छियालीस रुपये तक स्टॉक आ गया है।
तो यहाँ पर अगर देखें ओप्स के बाद तो बिल्कुल ये डबल हुआ है। 66 के प्राइस पे यहाँ पर गवर्नमेंट की ओर से ओप्स लाया गया था, उसके प्राइस से तो बिल्कुल ये डबल अब हो गया है। तो बिल्कुल यहाँ पर ओप्स के बाद स्टॉक में तेज़ी आनी स्टार्ट हुई थी और ये तेज़ी आज भी हमें देखने को मिल रही है और पूरी उम्मीद है कि स्टॉक में आगे भी ऐसे ही रिटर्न देखने को हमें मिल सकते हैं। शेयर में ऐसी ही तेज़ी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं आने वाले टाइम में भी। वॉल्यूम की अगर बात की जाए तो वॉल्यूम आप देख सकते हो 16 करोड़ के अराउंड तक का स्टॉक में ट्रेड वैल्यू हमें दिखाई देता है। 16 करोड़ का ट्रेड वैल्यू है। कल के कंपैरिजन में अगर देखें तो बिल्कुल ये डबल है। तो यहाँ पर तीन गुना ज़्यादा का वॉल्यूम देखने को हमें मिल रहा है। और एस्टरडे की बात करें तो सिर्फ 4 करोड़ के अराउंड तक का ही ट्रेड वैल्यू था। ये ट्रेड वैल्यू आज बढ़ के सीधा 16 करोड़ के अराउंड तक का हमें देखने को मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छे नंबर्स यहाँ पर हमें दिखाई दे रहे हैं, काफ़ी बड़े नंबर्स यहाँ पर हमें दिखाई दे रहे हैं। वही वॉल्यूम की बात कर ली हमने, अब बात करें अगर कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की, तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े अगर देखोगे तो 100% लोग हैं जो स्टॉक में बाय करने के लिए कह रहे हैं। 100% लोगों की ओर से स्टॉक में बाय करने के लिए कहा जा रहा है, जो काफ़ी अच्छे नंबर्स यहाँ पर ये भी नज़र आते हैं। बोर्ड मीटिंग की अगर बात कर ले तो बोर्ड मीटिंग के लिए यहाँ पर क्या डेट है, डेट की अगर बात कर ले तो कंपनी की ओर से बोर्ड मीटिंग में अगर देखें 9 फरवरी यहाँ पर इनकी ओर से अनाउंस की गई है। SJVN यहाँ पर अगर आप देखोगे board of directors to company is schedule on 9 February 2024। बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें इनकी 9 तारीख के दिन एक मीटिंग हो सकती है। हालांकि रिजल्ट से रिलेटेड अभी तक कोई भी मीटिंग इनकी ओर से अनाउंस नहीं की है, बट 9 तारीख यहाँ पर अगर देखें इन्होंने कंपनी ने एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग शेड्यूल की है। अब पता चलेगा कि इस तारीख पर 9 तारीख के दिन यहाँ पर हो सकता है इसके क्वार्टरली रिजल्ट से रिलेटेड एक डेट अनाउंस हो जाए, क्योंकि यहाँ पर अगर देखिए उम्मीद लगाई जा रही है कि कंपनी की ओर से एक dividend का अनाउंसमेंट किया जा सकता है। कंपनी अगर आप देखोगे 23 बार dividend दे चुके हैं और आगे भी उम्मीद है कि यहाँ पर एक dividend मिलेगा। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो कंपनी साल में 2 बार dividend देती है, एक इंटीरियम dividend देती है, साथ ही एक फाइनल dividend देती है। इंटीरियम dividend काफ़ी हाई होता है और dividend हमें इंटीरियम dividend हमेशा से ही फरवरी में देखने को मिला है। 2023 के फरवरी में भी हमने dividend देखा, 2022 के फरवरी में आप देख सकते हो हमने dividend देखा है, 2021 में भी फरवरी के महीने में ही इसने dividend दिया है। 2020 की बात कर ले, 2019, 2018, 17, 16 या फिर बात करें 15 की, तो यहाँ पर अगर देखें इंटरिम dividend हमें हमेशा ही फरवरी के मंथ में देखने को मिला है और हमें पूरी उम्मीद है कि आगे भी इंटरिम dividend फरवरी के महीने में हमें देखने को, यानी इसी महीने में हमें देखने को मिल सकता है। तो बिल्कुल यहाँ पर उम्मीद आप लगा सकते हो। शेयर में अगर देखें बैक टू बैक बढ़त हमें देखने को मिल रही है। कई बड़े प्रोजेक्ट इसे मिले हैं। हाल ही में अगर देखें गुजरात गवर्नमेंट की ओर से जो गुजरात विकास निगम है उनकी ओर से भी कंपनी की ओर से यहाँ पर अगर देखें कि dividend सॉरी प्रोजेक्ट का अनाउंसमेंट किया गया था। बिल्कुल 100 मेगावाट का कंपनी की ओर से एक प्रोजेक्ट साइन किया गया था। उसके बाद भी स्टॉक में एक बढ़त हमें देखने को मिली थी। और वही अगर देखें अभी की बात कर ले तो गुजरात गवर्नमेंट के बाद जो यहाँ पर बजट आया है, बजट में भी अगर देखोगे तो बिल्कुल 93,000 करोड़ का एलोकेशन जो है उसकी वजह से यहाँ पर स्टॉक में एक बड़ा जंप देखने को मिल रहा है। यहाँ पर अगर हम बात कर ले इसके लेवल्स की, तो लेवल्स भी काफ़ी अच्छे देखने को हमें मिल रहे हैं। लेवल्स को देखकर भी हमें पूरी उम्मीद है कि स्टॉक में आगे भी ऐसी ही बढ़त देखने को मिलेगी। जो 139.60 का लेवल था, ये एक लेवल हमने पहले डिस्कस किया हुआ था। ये लेवल हमने बताया था आपको कि एक वन पॉइंट सिक्स का फिब जोन है जहां से स्टॉक यहां पर ऊपर की ओर जा सकता है। एग्जैक्टली वो टारगेट भी अचीव हुआ और उसी पे इसने सस्टेन करके अच्छे रिटर्न आज दिए। यहाँ पर अगर आप देखो, मैंने एक चीज़ कही थी कि स्टॉक में एक राइजिंग वेज टाइप चैनल बना था, उसके ब्रेकडाउन हमें कल देखने को मिला, उसके बाद गिरावट आई। बट मैंने एक चीज़ कही थी कि डाउन साइड की ओर सपोर्ट है तो डरने वाली बात यहाँ पर नहीं है। एग्जैक्टली यहाँ पर आप देखोगे मल्टीपल टाइम्स इसने सपोर्ट लिया और ऊपर अगर मैंने एक चीज़ और कही थी कि एक रेंज ये शेयर क्रिएट कर रहा है, इस रेंज में अगर देखिए दो चीज़ें ब्रेक होना इंपॉर्टेंट है, एक तो ये वाला लेवल और एक तो ये वाला लेवल। दोनों ही लेवल स्टॉक ने आज ब्रेक किया। 169 का लेवल अगर आप देखोगे, ये लेवल भी यहाँ पर ब्रेक किया और ब्रेक करने के बाद स्टॉक यहाँ पर सस्टेन कर रहा है। तो यहाँ पर अगर देखिए जो फिब जोन हमने बनाया था उस फिब जोन के हिसाब से स्टॉक काफ़ी अच्छी तरीके से ट्रेड करता हुआ हमें नजर आया और बिल्कुल यहाँ पर हमारा टारगेट भी अचीव हो गया है। नए हाई इसने स्टॉक ने आज लगाया है और 139 के लेवल के अराउंड अगर आप देखोगे यहाँ पर ये सस्टेन कर रहा है और यही से सस्टेन करके हमें पूरी उम्मीद है कि यही से सस्टेन करके स्टॉक में और अच्छी तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है। आने वाले टाइम में स्टॉक में आप और भी ज़्यादा पॉजिटिव रह सकते हो। हमने फिब जोन के बारे में काफ़ी कुछ चीज़ें पहले भी डिस्कस की हुई है, यहाँ से भी मैंने लेवल डिस्कस किए थे। और यहाँ पर अगर आप देखोगे अभी आगे के टारगेट तो और बड़े हो सकते हैं। यहाँ पर अगर देखें कल के लिए तो हमने इस लेवल के हिसाब से चीज़ें डिस्कस की थी, तो इसके हिसाब से 139 का लेवल तो अचीव हो गया। अब इसके हिसाब से अगर हम लेवल देखें तो यहाँ पर जो टारगेट है अब 142 का जो लेवल बनता है यहाँ पर, ये भी तो अचीव हो ही गया है। बट वही अगर हम देखें इस फिब जोन को और थोड़ा ऊपर की ओर ले जाया जाए तो टारगेट अगर देखा जाए 163 के अराउंड तक का निकलता है। 163 के अराउंड तक का टारगेट यहाँ पर निकल रहा है और ये टारगेट भी हो सकता है इजी तरीके से आने वाले टाइम में अचीव हो जाए। तो ओवरऑल अगर आप देखोगे SJVN में आगे भी आप पॉजिटिव रह सकते हो। पावर सेक्टर यहाँ पर बिल्कुल बड़ा है, पावर इंडेक्स में बड़ा बूम हमें देखने को मिला है और खासकर SJVN में एक बड़ी जंप देखने को हमें मिल गई है। सो ओवरऑल काफ़ी कुछ बातें हमने कर ली है इन पर्टिकुलर शेयर्स को लेकर इस वीडियो में। तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ निफ्टी बैंक निफ्टी के अपडेट के साथ साथ आपको चार्ट एनालिसिस भी काफ़ी ईजी तरीके से सीखने को मिल जाएगा। तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.